जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा एसएससी जीडी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2024 की। एसएससी के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब एसएससी ने इतने बड़े स्तर पर बदलाव किया है। ऐसा बदलाव एसएससी ने कभी नहीं किया और बदलाव हुआ है कैंडिडेट्स की शिकायत पर। कई याचिकाएं कोर्ट में लंबित हैं, कई याचिकाएं हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची हैं। अभ्यर्थी इसके लिए आयोग से लगा, यानी कि भर्ती बोर्ड से लगाकर और सुप्रीम कोर्ट तक गए हैं, तब जाकर कर्मचारी चयन सेवा आयोग ने ये निर्णय लिया है। क्या है इस नोटिस में, किसको फ़ायदा होने वाला है, किसको नुकसान होने वाला है और आगामी परीक्षाएं 2021-22 की तो मैं बात करूंगा ही करूंगा, प्लस जो 2024 की वैकेंसी चल रही है इसमें भी किन कैंडिडेट्स को इसका फ़ायदा मिलेगा और किसको इसका नुकसान मिलेगा, सारी बातों पर विस्तार से चर्चा करूंगा इसी वीडियो पर। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट एक बस यही है कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबाकर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार एसएससी ने किया क्या है। एसएससी का एक लेटर जारी होता है 20 फरवरी 2024 को। इस लेटर में, इस लेटर का जो सब्जेक्ट है उसमें लिखा हुआ है issue regarding misuse of fake domicile certificate of CT GD examination 2021 and 22। तो 2021 और 22 की भर्ती में कुछ ऐसे कैंडिडेट भर्ती हुए हैं जिन्होंने फेक डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिया है। फेक डोमिसाइल से क्या मतलब आपका, वो बाहर के थोड़ी हैं, नाइजीरियन थोड़ी हैं, पाकिस्तानी थोड़ी हैं, बांग्लादेशी थोड़ी हैं, तो इंडियन, तो फिर डोमिसाइल फेक कैसे हो जाता है, डोमिसाइल फेक कैसे होता है और कितने कैंडिडेट्स ऐसे हैं। ठीक है, 2021 में जो कैंडिडेट है जिन्होंने फेक डोमिसाइल दिया है उनकी संख्या है 1874। 2022 में जो कैंडिडेट है उनकी संख्या है 3627, यानी कि कुल मिलाकर लगभग 6000 कैंडिडेट ऐसे हो रहे हैं जिन्होंने फेक डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिया है। आपने कई बार ऐसा सुना होगा, आपके संज्ञान में भी ऐसा आया होगा कि मेरा दोस्त था, वो पढ़ने में बहुत तेज़ था, काफ़ी मेहनत करता था, काफ़ी तैयारी करता था, उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया, लेकिन एक मेरा जानने वाला है जो दिन भर घूमा करता था, पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं करता था, सिलेक्शन उसका हो गया है। तो अब सिलेक्शन उसका कैसे हो गया इस पर चर्चा करते हैं। और, और ये फेक डोमिसाइल का क्या रीजन है। जैसे मान लीजिए आप रहने वाले हैं यूपी के, आपने टेंथ जो पास किया है वो यूपी से पास किया या बिहार से पास किया, आपका जो डोमिसाइल बना हुआ, जो निवास प्रमाण पत्र आपने बनवाया है, आपने जो भरा है वो भरा है वेस्ट बंगाल से।
अब यहाँ सवाल ये उठ रहा है कि आपने टेंथ क्वालिफाई किया है यूपी से और आप जो डोमिसाइल दे रहे हैं वो दे रहे हैं वेस्ट बंगाल का, क्योंकि सबसे ज़्यादा केसेज जो सामने आए हैं वो वेस्ट बंगाल के आए हैं, क्योंकि वेस्ट बंगाल में बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स ऐसे सेलेक्ट हुए थे जो बाहरी प्रदेश के थे, अदर स्टेट के थे, तो इस पर बहुत ज़्यादा बवाल हुआ। वेस्ट बंगाल के जो कैंडिडेट थे वो कोर्ट चले गए थे। तो इसकी जब जांच हुई तो पता चला कि बहुत से नंबर ऑफ केसेज ऐसे हैं जो रहने वाले दूसरे स्टेट के हैं और भर्ती हो गए यहाँ पर आकर। तो जांच ये चलेगी कि अगर आपके पेरेंट्स, आपके माता-पिता अगर गवर्नमेंट जॉब में है तब तो ठीक है, चलिए ये यूपी में नौकरी कर रहे थे, यहाँ पर आप पढ़े, फिर इसके बाद वो आप रहने वाले तो यहाँ के हैं तो यहाँ से आपने बनवा लिया। लेकिन दिक्कत उनको होगी जो फेक हैं, जो गलत हैं, जिन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट्स बनाकर रखे हैं। ऐसे लोगों की नौकरी तो जाएगी ही जाएगी, प्लस उनके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है, जेल भी जा सकते हैं। तो कृपया आप ऐसा ना करिएगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो 100% जेल जाना तय है, इसमें कोई आपको रोक नहीं सकता है, क्योंकि ये माना जाता है कि आपने सबूतों के साथ आपने छेड़खानी की है या आपने अपने गलत दस्तावेज प्रस्तुत किए हैं। चलिए, ये हो गई डोमिसाइल की बात। बहुत से लोगों ने कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो भी गलत दिए हैं। कास्ट सर्टिफिकेट जैसे मान लीजिए कि कुछ जातियां जो हैं वो यूपी में आती हैं एससी और ओबीसी की कैटेगरी में, वही वो ज, वही जातियां, सेम वही जातियां दूसरे स्टेट में आ जाएंगी जनरल में या किसी और कैटेगरी में। सेंट्रल का भी यही है कि कुछ जातियां जो यूपी की हैं वो आती हैं एससी में, लेकिन सेंट्रल में जब उनका सर्टिफिकेट बनता है तो वो आ जाती हैं ओबीसी या अदर कैटेगरी में। तो ऐसे लोगों की भी संख्या बहुत ज़्यादा, लेकिन मोस्टली 99% ऐसा होता है कि स्टेट में जो जाती हैं एससी ओबीसी कैटेगरी में आती हैं, सेंट्रल में भी वही आती हैं। लेकिन बहुत से लोगों ने क्या किया कि स्टेट का उनका सर्टिफिकेट बना है एससी का, सॉरी ओबीसी का, और सेंट्रल का जब उन्होंने बनवाया तो वो कर लिया उन्होंने एससी का, तो इसलिए उनको कैटेगरी का लाभ मिला। दूसरा, उन्होंने दूसरे स्टेट का डोमिसाइल बनवा लिया। आप भी कहीं भी कभी भी जाइए, किसी हर स्टेट में चलाइए, वहाँ दलाल मिल जाते हैं, आप उनको हज़ार दो हज़ार रुपया देंगे, वो आपका फर्जी आधार कार्ड बना देंगे, फर्जी आपका डोमिसाइल बना देंगे और आपको उस, आपको उस स्टेट के हिसाब से आपका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन अब ऐसे विद्यार्थी जांच के घेरे में आ गए हैं और उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होने वाली है। तो अगर ऐसा आप कर रहे हैं तो आप सावधान हो जाइए, सतर्क हो जाइए। आपका जानने वाला अगर कोई ऐसा है तो उसको भी समझा दीजिए। आप नौकरी पा जाएंगे बेशक, लेकिन आपके अंदर हमेशा ये डर बना रहेगा कि कहीं मेरी पोल ना खुल जाए। और आज तक कोई ऐसा नहीं हुआ जब से ये डिजिटलाइजेशन हुआ है। पहले का समय कुछ और था, लेकिन जब से ये समय आ गया है, इस समय में किसी का भी कोई भी क्राइम छिपता नहीं है। सामने आना ही आना है, पता चलना ही चलना है, ठीक है। तो ऐसे में आप भी सावधान हो जाइए, सतर्क हो जाइए, अपने दोस्तों को समझाइए और ऐसी हरकतें अगर कोई कर रहा है तो उसको तत्काल प्रभाव से रोक दीजिए।
तो अगर आपको इसके संबंध में कोई और क्वेरी है, कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिए। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ, आप इस बात को जानते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।